भारतिय क्रिकेट बोर्ड IPL 2021 के बचे हुए मुकाबले UAE में आयोजित करेगी इस बात की जानकारी BCCI उपात्यक्स राजिव सुकला ने दी है BCCI की स्पेशल जनरल मिटिंग में इस बाबत फेशला लिया गया है BCCI IPL के बचे मेचों को सितंबर अक्टूबर में कराने की तयारी में जुट गया है IPL 2021 के बाकी बचे मेचों का आगाज 19 या 20 सितंबर में हो सकता है वही फाइनल मेच UAE में 10 अक्टूबर को खेला जाएगा BCCI T20 विशोकप के बारे में अंतिम फेसला लेने के लिए ICC से जुलाई तक की मौलत मांगेगा इस साल T20 वर्ल्ड कप अक्टूबर नुवंबर में बारत में प्रस्तावित है अगर भारत में हालात नहीं सुदरते हैं तो वर्ल्ड कप भी UAE में कराया जा सकता है कोरोना महामारी के चलते 2020 का IPL भी UAE में ही खेला गया था गोरतलब है कि बयो बबल में कई खेलाडियों के कोरोना पॉजिटिव पाये जाने के बाद चार मही को बोर्ड ने इंडियन प्रीमियर लीग के चौधवे सीजन को आयनिस्चित काल समय के लिए इस्तगित कर दिया था टी ट्वन्टी वर्ल कप की मेजबानी के अधिकार पर अंतिम फेसला ICC को करना है इसके लिए एक जून को ICC की बेठक होगी पिछले साल आस्टेलिया में होने के बाद T20 वर्ल कप को करोना महमारी के चलते रद कर दिया गया था जिसके बाद बारत को मेजबानी का अधिकार मिला BCCI के सचिन जैशाह ने अधिकारिक बयान में कहा कि BCCI बारत में मानसुन के मोसम को देखते हुए इस साल सितंबर अक्टूबर के महिनों में संयुक्त अरब अमिरात में Vivo Indian Premier League 2021 सीजन के शेश मेचों को पूरा करने की गोशना की है विशेश आम बैठा के सभी सदस्यों की सर्वसमती से IPL को फिर से शुरू करने का फेसला लिया गया है